पवित रास्मा इस प्रकात चेह रहा है वो चाहता है कि मैं आपने जीवन की गवाही आपते बाटू मेरे जीवन की गवाही मैंने परमिश्वर की अग्याकारी होना सिखा है परमिश्वर ने मुझे ऐसा करना सिखाया है खास करके वे लोग जो कि टेलिविश्वर के द्वार देख रहे हैं विजवास अपनी दिया गया है अनुगर आपके जीवन में हो रहा है आप अपने ज़रतमन चीजों को लेकर खड़े हो जाएं परमिश्वर के बस्तो मेरे भाई बहनो आज किसने आपको नीम पे उठाया है साइध आप मर गए होते लेकिन आप एक नए दिन को देख पाए पूरियों को आपको टेक देनी कि हो सकता नहीं जो सांस हम लेते हैं उस हवापको हमें टेक देनी की जड़रत नहीं दो चारे लोग आज हैं होपिटल में है किसी के हाथ ने, किसी के पैर नहीं वे चाहते हैं कि उनके आँख हो चाहते हैं कि उनके कान हो चाहते हैं कि उनके पैर हो और अपने आपको देखो आपके हाथ और पैर है आपके आँख और कान है आपको नौकरी हो आपके पास पीने के पानी है पहनने के लिए कपड़े हैं दोस है, परिवार है पत्रे है, पती है, पत्री है पलिशया है, वचन है अभी उसमती है आपके लिए उध्भार है आपका नाम जीवें का कुष्टक में लिखा है वर्ग के दूद्ध आपको आपके नाम से जानते है और इत्रात्मा का सामरत आपको उपर है दुछात्मा है आपस डरती है आपके पास अधिक है परमेश्यों को देने के लिए क्योंकि परमेश्यों आपको तब ही देगा जब वो इस बात को जानता है कि वो आप में से बाहर निकलेंगी और मनुस्यों की जीवन को छुएगा अमेन फोड़ा आपके पास है तो वो कभी भी नहीं बढ़ेगा मेरे प्रियों मैं कहता हूँ कि आप दे दो एक देश जो की देता है उन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होगी अमेन एक वेक्ती जो की देता है उन्हें कमी नहीं होगी एक परिवार जो देता है उन्हें कमी नहीं होगी हलिलुया आज के दिन कंजूदी का आत्म है आपको गरीभी में बांद के रखा है आपको जीवन के उपर से हट जाएगी अमेन, Halel mold, Witness मेरी मनाता एक वेच्या थी और उय जुड़े थी जुड़े हाँ, जुड़े क्या आप मुझे देख सकते हें मैरी माता जुड़ॢा थी मेरी माः और उसकी बहन मेरी माः और उसकी बहन के 9 भाई थे 9 भाई पांच लोग अमरिकां में डॉक्तर थे और चार जो थे वो इंजिनियर थे एक साल के अंदर उपजी नौ के नौ भाई मर गए नौ भाई मर गए एक दिन में ही मेरे मां के पांच भाई मर गए और ये डिसम्बर पच्चीज सारी की बात है वे सारी कठे वे खापी कर सो गए उन में से कोई नहीं उठा पांच डॉक्र एक दिन में ही मर गए और उस दिन मेरी दादी मा भी मर गए उती एक साल के अंदर बाकी चार भाई भी मर गए और अभी पूरे नौ लग मर गए मेरी मा बच गई और उसकी बहन मेरी माता की बहन भी उसी समय गरवती की अवस्थामी थी और जब मै पैदा हुआ मेरी मौती को भी एक बच्चा पैदा हुआ और उस समय मैं स्वस्थ नहीं था उस समय एट टैक्टी लेकर मेरी मौसी मुझे घा रही थी और मेरी मौसी जीर गई और उन्होंने अपना बच्चा खो बिया और उनका गर्व पाथ हो गया उनका बच्चा थी मर गया वो दो बच्चों को फकड कर जाने लगी उनका बच्चा गिर गया वो नीचे गिर गई और उनका गर्व पात हो गया अभी मैं सिर्फ एक बच्चा पूरे खंदान में सिर्फ महीं एक सब के सब बर गए अभी मेरे चाचा, मसेरे भाई सब ही मर गए मेरी माँ एक वेशिया होने कारण मेरी माँ जब गर्वती आवस्था में थी उन्होंने कहा कि मुझे ये बच्चा नहीं चाहिए ये बच्चा मुझे बविचार करके पैसा कमाने के लिए नहीं देगा इसलिए मैं इसे खतम कर दूँ ही मैं एक वेशिया हूँ और मुझे रेशिया गवर्ण करके पैसा कमाना ही है और उन्होंने मुझे गिराने का पैसला किया वो होस्पिटल में गई उन्होंने छे बार कोशिव थी लेकिन मैं बाहर नहीं आया उन्होंने के प्रकार की दवाईयां ली मैं बाहर नहीं आया उसने कहा बच्चे को मत मारो बच्चे को होने दो मैं खुच इस बच्चे की परवरिस करूँगा जी अंधर Amen और साथवे महने में ही मेरा जन्म हुआ पुरी दरह से परीपको नहीं था ताथ नहीं ले रहा था नर्थ ने कहा कि मैं मर गया हूँ और वो मुझे कुड़े दान में ठेकने वाले कोई उसी समय डॉक्टर बेनाज अंदर आए वो दिन उसका ड्यूटी का दिन नहीं था परमेशन ने उसको वहाँ पर लेकर आया उन्होंने देखा कि मुझे डस्पीन में डाल रहे हैं उसने खा नहीं बच्के को मुझे दो मुझे लिया उन्होंने मुझे इंक्यूवेटर में रख दिया जो गरम देने वाला मशीन है और वो वहाँ बैट गए और मुझे देखने लगे ठीक पूरे दिन मैं सांस नहीं ले रहा था ठीक बारा बच कर एक मिनिट के बाद जन्होरी बारा तारीख मेरा जर्म दिन है ठीक बारा बच के एक मिनिट के बाद मैंने सांस लेना सुरू किया अमें डॉक्टर बेनाड ने कहा था टी बच्टा नहीं मरा है मेरे जर्म के साथ दिन बाद डॉक्टर बेनाड की सारी उमीदे टूड़ गई डॉक्टर बेनाड की पत्मी ने मेरे मां से कहा और मैंने कभी इस परकार से नहीं सुना कि मेरे पती ने आपको किसी परकार कवाईदा किया हो अब स्वाद के से कहा happens इसलिए मेरे मां मेरे बचकर नहीं बेशा को बंकरती इति जिस्ते हमारे उम्हा गुज़ा दा था हम सडकों में अथर सोया करते थे लोग मेरे मां को पैसा देकर उनके साथ ने विचार करती थे और उनको मारते भी थे और किस प्रिकार की जंदी गालियां देते थे जंदी बाती उस समय में बिल्कू छोटा था मेरे हिर्दे में बहुत वेगना थी मैं रोता था एक दिन मेरी मान ने मेरे हाथ पकड़ा और कहा सल हम सड़क पर चलने लगे इसी के घर में मेरी मान ने उस आदमी से कहा मैं आपके घर में काम करूँगी वो आदमी गाना राज्य के आर्मी कमांडर थे उसने कहा अंदर आओ उन्होंने रहने के लिए गारेज दी हम गारेज में कुट्वों के साथ सोते थे जो भोजन कुट्वों को दी जाती थी वो हमते बहतर थी वे लोग प्लेट में कुट्वों को भोजन देते थे लेकिन हमें मिट्वों को दी जाने वाली खाना यादमी अपना दीपी को छोड़ कर मेरी मा के साथ बविचार करता था मेरी मा को मारता था किसी को ये बात मत बोलना एक चोटा लड़का होने के कारण मैं किसी कोने में बैठ जाता और ये सब को बेख करके मेरा हिल बेख टूप जाता था और बहुत रोता था एक दिन उस आदमी ने आकर कहा कि मैं दो लोगों की परवरिश नहीं कर सकता तुम यही रहो तुम्हारे बच्चे को यहां से जाने दो या तो तुम्हारे बच्चे यहां रहे तुम यहां से जाओ जिर्दे की बेजना और भूट के का रहे हैं मैं वो घर छोड़ दिया और सड़क पर आ गया मैं कुड़े दान में से उठा कर खाया करता था सड़के की नारे पेका हुआ खाना उठा कर खाता था अगर कोई सड़कों में इस तरह से खाना नहीं ठेकता तो पूरी रात भर में भूका रहता मैं लोगों की सहता करता उनकी सामान उठाने में उसके बाद वे कुछ न कुछ मुझे देते गर कोई मुझे पैसा देता तो मैं पैसा नहीं लेता क्योंकि मेरे हाथ पैसे होते तो मुझे बड़े लड़के उसे ठीन कर मुझे ले लेते थे और वो मुझे मारते पीरते थे इसलिए मैं पैसे लेने से डरता था हम जो काटून का बक्सा कहते है न वही है मैं तो काटून का बक्सा को खोल कर उसे गदा बना कर उसमें सोता था कोने के लिए कभी कभी जगह भी नहीं मिलती थी बारिश से हम बहुत डरते थे क्योंकि मैं भीग जाता था मेरा कागज का बिस्तर भी भी भीग जाता और किसी काम का नहीं रहता इसलिए आज भी जब कभी बारिश होती है तो मैं प्रात्ना करता हूँ कि रास्ते में रहने वाल बच्चों की क्या हालत होगी एक दिन मैंने एक महला की मदद की उनके हाथ में जो बैक से उन्हें उठाने में मदद की महला ने मेरी और देखा मैंने एक सापन देखा है मैंने एक छोटे से लड़के को बिलकुल तुम्हारी तरह सापन में देखा मैं तुम्हारी साहता करना चाहती हूँ मेरा हाथ पकरकर वो अपने घर लेके गई रहने के लिए मुझे गाराज दी गई मैं गाराज में सोया करता घर का हर काम घर सफाई करना पोचा लगाना गास गादा यह सब काम मैं किया करता था तब मुझे खाना देते 17 मेहने के बाद जो महिला मुझे लेकर गई थी वो एक दिन कार लेकर सहर गई वो भी एक कार एकसेड़ेंट में मारी गई मेरे जीने की मेरी सारी उमीदे फिर से तूट गई मैंने कहा मुझे क्यों इतनी कस होती है मैं फिर से दुबारा सड़क पर आ गया पुड़े डान में से और नीचे गिरे हुए भोजन को उठा कर खाता अभी एक और वेक्टी से मुलाकात हुए उनकी सहेता की उनकी बैग उठा कर कार में रख दिये उसकी पत्न ने मुझे से का दूड़का लेक्न उस आदमी ने कहा नहीं इधर आँ गारी के अंदर आँ मैं बहुत डर गया डरते हुए गारी के अंदर गया बैठ गया गारी के चारोड देखनी लगा उस आदमी ने मुझे घर ले गया फिर से मुझे रहने के लिए गाराज दी गई उस गारज में साप नाम का एक कुटा था जिसके साथ में रहता था जो भोजन कुटा को दी जाती थी वो मुझ से बहुत बढ़िया थी मेरे हिर्दे से इच्छा रूमीद यही थी ये कुटा कभी ना मर रही अगर मर जाये तो मेरा खाना भी बंद हो जाता जो कुटे को भोजन देते थे वही भोजन मुझे भी दिया करते इस आदमी के चार लड़के थे उनके घर में गर का हर काम की आप आता जैसे कि घर को सा मारना कार तो धोना सारी काम और साम के समय उस आदमी के लड़कों के लिए एक तूसन टीचर कायजन किया था और जिस कमरे में वो पढ़ते थे वो बिल्कुल गैरेज के पास नहीं थी गैरेज के सामने के कमरे के दरवाजा में एक खेद था और उस खेद में से मैं जहांकता था और उनको परते थे देखता और इसी प्रकार से मैंने पढ़ना लिखना सीखा S-O-S-O-D-O-D-O-D इस प्रकार से मैंने सीखा एक दिन उस आजमी ने मुझे पकड़ लिया तुम्हें तो सुना चाहिए था अर सुबह उचके तुम्हें काम करना है तुम्हें क्या मालूम है कि वह लिग क्या सीख रहे हैं युचे सीख शेक उन्हें टेंस के बारे में सिखा रहा था उसने मुझे पुचा की गो का पास्टेंग किया है और मैंने कहा गोँ उन्होंने मेरी ओर देखा तुम भी जाकर मेरी बच्चों के साथ बैट कर पढ़ना सीखो तुम भी जाकर बैट हो हर दिन में घर की सफाई करूँगा, सब काम करूँगा आराम के समय में जाकर उनके साथ पढ़ने लगूँगा और सुन-सुन कर पढ़ने लगा जब लड़के स्कूल जाते मैं उनका नोटबूक को उठाकर मैं पढ़ना लिखना सुरू किया लड़के मुझे प्रेम करते थे और कभी कुछ पैसे देते जब कभी वोग मुझे पैसे देते जमीर फोदकर पैसे को मैं जमीर में गार देता था मैं पढ़ा उनके घर में वे इस पात को नहीं जाते एक दिन मैं बाहर गया एक सिक्चक से मिला हमारे उस चेतर में सिक्चक ने मेरी और देखा मैंने सुना कि तुम पढ़ रहे हो अभी रेजिस्टर करने का टाइम है यदि तुम चाहते हो तो हम तुम्हारा नाम रेजिस्टर कर सकते हैं अगर तुम्हारे पास पैसे हैं मैं तुम्हारा नाम रेजिस्टर करूँगा तुम पर इक्चा लिख सकते हो so I went to my bank you know the floor I was not stingy some of you are so stingy you will not even use money to help you yourself you keeping your money in the bank and you gonna die and leave it behind I took all the money and gave it to him and he registered me I wrote the exams and passed with distinction hallelujah never been to school never sat in the classroom and first class he didn't know Jesus he didn't know God I don't care about God I hated God God is there why am I suffering I hated anything that smells like God there was such bitterness in my heart my first choice I got it I went to the school nobody knew in the house I had two shirts and two shorts just two shirts and two half pants no shoes no shoes no shoes shoes are didn't have any shoes I wore my first shoe when I was 15 years old every year 15th of February I celebrated no shoes no shoes came to the college a plastic bag with one of the shirts and the shorts in it that's all I had no pen no book nothing no pen nothing I still have schoolmates who laugh at me who meets me around the world today and they cry some of them collapse when I tell them it's me they used to laugh at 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 me you poor boy you have nothing I will go to the classroom and you push your chairs and tables away from me because I think on my bed I have no soap to bath with because my face was too far there was no soap to bath with and I had no soap to bath with normally I'll wait when they take their bath in the main shower I'll go and pick the little pieces of soap they've left behind squeeze it together and that would take me for a day hostel can I have no books to write in I used to steal sheets from the notebooks of my classmate and then I'll be able to write a note but school for Kate I have nowhere to go you see people's mothers and fathers coming for them hugging them putting them in their car holding their trunk there are boxes I'll be standing there with tears in my eyes I have I hope you are in this building this morning you say Bernard nobody cares for me you say Bernard nobody cares for me you say Bernard nobody cares for me I am nothing I am nothing I have no food I have nothing मिरे पास खाना नहीं, मिरे पास कुछ नहीं, ऐसा मत सोचे, येश्यू आपसे प्रेम करते हैं, हाँ मेरे प्रियों, अगर आपको कोई प्रेम नहीं करता तो भी प्रभी येश्यू है आपके लिए, प्रभी येश्यू है आपके लिए, इसलिए आपके लिए अपना मेरे प्रधान अध्यापक ने मुझ से कहा कि इसकूल जब तक नहीं खुलेगा तब तक तुम मेरे घर में रहो उनके पत्नी खाना बनाती और उसे पैक कर कर मेरे सीर में रख देते और कहते कि जाकर तुम इसे सहर में बेच कर आओ मेरे साथ पढ़ने वाले दोस्त इसे देखकर हचते थे जब कभी कि मुझे देखते वो इसकार करते मैं कभी कभी आखिला जाकर बैठता था और मैं रोता था रोता था माता नहीं पिता नहीं यह समय मेरी माँ कहा है मुझे पता नहीं चोटे साल में कॉलेज पढ़ने के चोटे साल में होस्टल में मिट्टी पर लेटा हूं होस्टल में उस समय कोई नहीं था सभी पढ़ने के लिए बाहर चले गए मैंने एक सप्न देखा सप्न देखा and in the dream I saw two men holding two spears about to drive it through my left leg मैं नींद से जाग गया तब मैंने देखा मैרे पेर से लहु बहने लगे दो प्रकार की दुनिया है एक वास्तविक दुनिया और दूसरा आत्मिक दुनिया जो कुछ वास्तविक दुनियाएं में घटी है वो आत्मिक दुनिया की दिशकर्थ है मगर प्रभू इसमसी आत्मिक दुनिया और वास्तविक दुनिया दोनों का प्रभू है हमताली बजाते हो इसकी स्थोती करें हाललोया मैं नीन तूट गया और देख रहा हूं कि मेरे पैर से लहू बह रहे हैं वो निसान अब तक मेरे पैर में हैं आप लोग देख सकते हैं यह तो एक सपना था लेकिन आप देखिये तो आपके जीवन को बरबाद कर देना प्राता है लेकिन प्रभूरी सुमसी आपके लिए है यह तो आपके जीवन को बदल लेगा मुझे लगवा के बीमारी हो गई मेरे सरीर में इतना भायानक रोग हो गया कि मेरे सारे सरीर को लगवा मार गया और बिलकुल मेरा उमीद तूट गया पूरा थे महना में चल फिर नहीं सका दॉक्टर ने मुझे कहा आप कभी जीवन में चल फिर नहीं पाएंगे आपको लगवा मार गया रापके जिंदगी भी बरबाद हो गया स्कूल के छुटी के दिन थे मैं प्रदाना ज्यापक के घर में था मैं नीचे मीटी पर बैठा हुआ था बिलकुल चल फिर नहीं पा रहा था मेरे लिए कोई पहिया वाली कुरसी नहीं थी मेरे बिमारे के कारण में इस प्रकार से मिटी पर चला करता था बिलकुल गरीब बेगती जिसे लकुआ मार दिया है कोई उसकी परवा नहीं करता और एक दिन जब मीटे बैठा था जन्वरे बारा तारी की बाद जो कि मेरा जन्म दिन है मैं अपने प्रदान अध्यापा के गारेज में था में नीचे जमीन पर बैठा हुआ था मैंने एक प्रकास को अपने कमरे में आती हुए देखा मैंने प्रकास को देखने के लिए मुरा उस प्रकास से मेरी आंके धुमली हो गई मैं उसे देखकर डर गया और जब इंपर काप में लगा और एक आवाज आई जो कि मेरी थाजा में ही थी बेनार उर्चा मैं तुम्हें पुरे संचार कर भेजुगा तुम लोगों को बताना कि प्रभी इसुमत नहीं मार्ग, सत्या, और जीवन है और वो मेरा एक लोगता फुत्र है उस पर भी स्वाफ है अलेलुया उस आवाज में एक सामर्थ लिए और उसने मुझे उठा कर खड़ा कर दिया और मैं चलना फिरना सुरू किया मैं चलने लगा सताना ध्यापक का घर जहां मैं रहता था वो गल्फ होस्टेल के भी कुल करीब में ही था तूल तो छुटी हो गई थी लास्ट यर के लड़कियां जो थी परिक्षा की तैयारी के लिए इसकुल में ही रह गई थी और सारे लड़कियां बारंदा के पोल्स में खड़ी थी उन्होंने देखा कि मैं सिख्चक के घर पे गेट खोल कर चल कर बाहर आ रहा हूँ वे जानते थे कि मैं चल नहीं सकता वे जानते थे कि मैं कभी चल नहीं पाऊंगा उन्होंने मुझे चलते हुए देखा वे दोर कर मीके आई और पूचा कि अरे ये क्या हुआ मैंने मूँ खोला और मैं प्राटना करने लगा और अन्य बासा मैं प्राटना करने लगा मैं स्वेर ये बासा मैं प्राटना करने लगा आई ये आम तालीबा जाकर उसकी स्टूटी करें अन्यवासा की प्राट्षना को सुनकर लड़कियों ने सोचा कि मैं पागल हो गया हूँ उन्होंने जाकर स्कूल की बस को मंगवाई और मुझे अस्पिटल लेकर गए अस्पिटल में छपन साल की एक महला थी जो धार पाकर कही रिती से बक्तिस्मा लेकर पुईतर आत्मा से धरी हुई थी और उनका नाम मदर एलिस थी 56 साल की इस मदर एलिस ते परमेश ने परतिग्या की थी कि तू मरने से पहले एक अवलाद का दान पाईगी और जब उन्होंने मुझे लेकर आये तो मैं अन्यवासा में प्रापना कर रहा था मैंने कुछ नहीं देखा था वहां पर क्या हो रही थी मुझे कुछ पता नहीं लेकिन मैं अन्यवासा में प्रापना कर रहा था मदर आली सुन रही थी मेरी ओर देखा और बोली या लड़का लड़का को कोई दूसाद मन नहीं पकड़ा है ये लड़का पागल नहीं है ये पवित्र आत्मा से भर गया है और परमेज़ दोरी से पुषकार रहा है बहुत सारे देशों में मदर आली से घर में मुझे आत्मिक उम्मट भी मुली जब मैंने आख फुल कर देखा अब मने ये देखा जिर में कहा पर हूँ मदर आलेस ने कहा तुम्हारद्ट है और ये पहली बार किसी ने मुझे बेटा के सब दूसाद वहाई वही एक ऐसी इंसान से जिसे मुझे पहली बार फ्रेम किया है, मुझे बिली कुही मारूम नहीं था, मुझे गले लगाई, बोली बहुत अच्छे बेटी, मुझे तुम्हारे उप्र गर्ब है, वो में बचलों को सिखाने लगा, और प्रती राथ को आएगी, अपना हाथ में अन्य भासा में प्राट्ष में करेगी, और मेरे बारे में भोईश्वादी करेगी, एक छोटा नोट भी, परमेश्वर जो कुछ बहुत बहुत पहता है, तुम लिग के रखो, यह भोईश्वानी की, इंगल्डिन लेकर जाएगा, थो 24 डेसे में जाएगा, इंगल्डिन देलेकर, प्रमेश्वर आपको एक तीर की नाइ इस्थिमाल करेगा, और सार संसार के लोग इस बात को जान पाएंगे कि मेरा एक लोटा बेटा ही प्रभू है देश देश के मंतरी लोग आएंगे और बैट कर वचन पे सिनेंगे और कर नहीं शर्क के इच्छा के बारे में तुट पे जानकारी हसिल करेंगे I wrote everything down अनि सारी बात इस मौनगोफ में लख ले तीन-चार साल के बाद मदर अलेश इस दुन्या से चली गई ये सुबह मुझे बुकार कर कहने लगी बेटा मुझे इस दुन्या से जाने का समय आ गया मुझे याद है मेरे हीरड की बेदना में आकर में रॉने लगा मैंने कहा परमेसर क्यूँ तू क्यूँ इस परकार थे मयरे जीवन में कर रहे है बेटा मुझी जाना है लेकिं परमेसर तुम्हेंडे देख भाल करेगा वही जॉरताbooks के पुरा करेगा वही तुम्हें प्रयोग करेगा मुझे याद ही मैंने बड़ी बेगना से कहा कि मां ऐसा मैं क्या करू तुम्हे प्रसंद करने के लिए यह मुझे राई एक दिन आ रहा है जब हजारों, लाकों और करोरों आत्मा प्रभू को निकार करके तुमचर की और आकर्भी थेगा और सुटकर ऑपाएंगे अपने दिमानों से और सैटां के गंदन से तबी तराँ आएगी और उन्हे थूराएगी और प्रभू यिसु मसी की दाइने और खड़ी होकर कहूँगी और यिसु के कंझे में हाथ रखकर कहूँगी कहोंडी यिसू वो रहा मेरा दरका ये सब उनके अंतिम सब्द थे और मेरे हाथों में गिर कर अंतिम साथ सोड़ दी मेरे दुनिया फिर से उजड़ गई मैं बहुत मीराथ हो गया लेकिन मैंने कुछ मसीही भाय और बहनों से मिला मैं उन परिवार के साथ रहने लगा और समझ पाया कि मसीही लों कितने कंजिस होते हैं कैसे इतना कंजिस हो सकते हैं बते हुए खाना को कभी-कभी फैक देते हैं बगर वो किसी को नहीं देते हैं पर मैं निरास नहीं हुआ ज़ा मैं हमेंसा उनके घर की सफाई करते रहा और एक दिन दो पेर के समय में तड़क में परशार कर रहा था एक वेक्टी को देखा तो इतरास्तमा ने मुझे कहा या अदमी कोकेन नाम का नसुली पदार्थ लेकर जा रहा है अगर वो आपना जीवन प्रभू इसमसी को नहीं दिया तो तीम दिन के अंदर अंदर यादे पोलिस के दोरा पकड़ा जाएगा और जैल में इनके मृत्ती हो जाएगी मैंने उसे पुकारा और कहां कि तो आपना जीवन प्रभू इसमसी को देखे नहीं तो तो जैल में जाकर मर जाएगा उस आद्मी ने मेरे गरिवान को पकड़ लिया और मुझे मानना चाहता था मैंने कहा नहीं यह सच है जिसमें आपको मनाया है कहता है कि आपको बदलना चाहिए अपना जीवन उसे देदो वाद्मी चांक गया उसी समय उसी सड़क में उसमें प्रवीश मसी कभी ट्रास किया मैंने उसमें पर अपना हाथ रखा और वो मीचे गीर गया उसने मुझे पुछा आप कहां रहते ही मैंने अपना घर बताया मगर मैंने कहा कि आप मेरे घर ना आए तो जी मेरे मालिक में खाए कि किसी को घर में लेकर मत आना मेरे मालिक एक मसीही थे मेरे किसी को उस घर में आने नहीं देता था हाँ, ऐसे मसीही लोग भी है परमेशे में उन्हें बहुत कुछ दिया है वो फिर भी कंजीश है मसीही लोग आपका घर सिप आपका ही नहीं है आपता घर वो जगह है जिस जगह में परमेश्वर लोगों को लेकर आएगा और उनके जीवन को बदलेगा आपता कार सिर्फ आपका नहीं हर अभी बार को किसी ना किसी को लेकर उस कार में आए इस प्रकार की मदद करें फिर आप अकेले ही उस कार को ना तलाए आप अपने गाड़ी में अकेले सेवा में आएं किसी ना किसी को लेकर आए इसलिए परमेश्यों ने आपको दिया है जो पैसा आपके पास है वो आपका नहीं जब कभी हम प्रभी समसी को भी स्वाज करते हैं हमारा सब कुछ प्रभी समसी का हो जाता है वो आदमी का जीवन बदल गया एक अच्छा बिजनेस पुरू किया जूतन का बिजनेस बिजनेस का पहला जूते उसने मुझे दिये एक दिन या आदमी एक अच्छा बिजनेस के लिए इंगलें जा रहे थे बिमान पर बैठे हुए है उसका एक पुरान दोस जो मुझेला पदार्त लिया करते थे वो दोनों एक अच्छा ही लिया करते थे इसलिए उसके दोस्त ने उसके पुछा क्या तुम ड्रग लेकर आए हो इस बेखते ने कहा नहीं मैंने उभर पाया अपना जीवन इशी को दे दिया मेरी पुरानी जीदगी जीद गई और अब मैं नया हूँ और अब मैं पाफ में आजाब हूँ इसमें कहा कैसे एक छोटा लड़का इसमसी के बारें बताया इसके दोस्त ने कहा मैं इस लड़के से मिलना चाहता हूँ एक दिन में घर में घास कात रहा था मैंने वो लगों कात वे देखा एक गंधीर दिखना था और दूसरा मुष्कुरा रहा था मैं समझ पाया कि जो मुष्कुरा रहा था वो एक तो धर पाया हूँ दूसरा वेक चे आकर मुझे उंगली दिखाया आपने इस प्रॉए सा किया कहा मैं डर गया मैंने कहा आई रहाthing न पराप्थ हैं हमने आखे बंद कियारेख उपर के आथ पकड़े मैं जीस से बोलना चाहा मैंने शुरू किया जी मैंने जीस से बोलन चाहा लेकिन जी बोलते ही दोनों लेचे गिर गए परस तक बोला ही नहीं मैं दोट पुछवा मैंने उन्हें उठाने की कोशिश थी वे उठ नहीं रहे थे मेरे मालिक की आने का समय हो रहा था मेरे मालिक मैं कहा था कि किसी को घर में लेकर मात आना मैंने कहा उठो इस तरह से वो चलने हुपा रहे थे मैंने दूसरे आजमें से कहा इसे उठाने में मेरे मज़द कर उसने कहा नहीं मुझे डर लग रहे है तीम घंटे तेरा मिनिट जी हाँ बिलकुल तीम घंटे तेरा मिनिट वो उट पाया मेरी ओर देखा उसने कहा जब मैं जमीन पर जीर पड़ा था युझे एक आवाद पुनाई दिया और उसने कहा कि मैं तुमको इंगलें लेकर जाऊं यहाँ आदमी यहाँ आदमी वें तुमको इंगलें जाने के साथ-साथ वहां के नाशनल क्रिश्टन मिनिस्टरी में मेरे लिए बाते की वहां पर उहोंने मेरे तीन साल के सारे फीज चुका है उती ही सबता है मेरे पास आए मेरे हाथ पकरा मुझे ब्रिटिश अंबसी लेकर गए एक वीजा लेकर दी और बहुदर पॉंड दी हाथ दिला कर गुदबाई कहा आज तक मुझे पता नहीं कि वह कहा है अब तक मैंने उननगे देश में ढूना मगर वह वेक्टी नहीं मिले उनने जो कुछ भी किया है उसके धन्यवाद देने के लिए मैं उसके नहीं मिला तेवकाई करने वाले मेरे बोग कहते है अब तक मुझे बिलकुल मौलों नहीं पर मेशिर के धन्यवाद करें और उसकूल था वो देन में चलने वाली स्कूल थी मुझे परिवार सही था जहां में रहता और स्कूल जाता कुछ मसी ही भाई और बहने मुझे कुछ एड्रिस भी जी इनके साथ में रहता और भी इन में स्कूल जाता मैंने उने फोन के दुआरे संपक करने की कोज़ित की मगर किसी ने मुझे उतर नहीं दिया मुझे आप से मुझे उतर जाएंगे मुझे आपको निरास करेंगे मुझे के ऊपर से अपना दृस्ती हटाएं मुझे के ऊपर से अपना आज से हटाएं के वल अपना आज से प्रभू यिसु मसी पर ही रखे मुझे आप से मुझे जाएंगे लेकिन प्रभू यिसु मसी अभी या कभी कभी नहीं तो रहेंगे तीन दिन के बाद मैं हीदरो ऐपोर्ट में पहुचा इसके बाद कहा जाना मुझे मालूम में हूँ अरोग दिन में चलने वाली स्कूल थी वो अभी तक खुली नहीं थी अविद रात्मन मुझे कहा दाइं और मुर जाओ उस महिला वहां पर देखो वहां महिला एक बिटिस नागरे की थी उस दिस लेड़ात्मन ने कहा कि उचे एग की भिमारी है उनके लिए प्रात्म कर और उसे चुटकारा दे उन दिनों में मुझे लोगों से किस प्रकार से बात करना है मुझे कुछ पता नहीं था किंकि मैं एक फोटा गाउं का लरका था पर मेर सर जो कुछ भी कहता मैं उसे ही मानता था पर मेर सर जब भी मुझे बात करता तो मैं उसे पूछता था कि परमेश और इते में किस प्रकार पे लोगों तक प्रस्तूत करूँ इसलिए ए मुहिला पविद्रात्मा कहता है कि आपको एग की विमारी है ये जरा तुम्हें चितकारा मिलेगी पर या मुहिला भानने लगी मैं भी उसके पीशे दोडने लगा महेला ने पुलिस को भूलाया मैंने प्रभू को ये क्या बात है मिलेगी कि पीशे महेला के पीशे मद दोड़ मैंने कहा है प्रबू मेरा कोई इसमें गलब नहीं है अच्छा आत्मा ने कहमत धृदा उसमें तुम्हें के आवाद को सुना है और वो जानती, यह सथ है, वो आएगी, मैं उधर ही खड़ा हो गया, मैंने देखा कि महीं आ रही है, मैं पूछा तुम्हार नाम क्या है, तुम्हें जो कुछ कहा वो बिल्कुल सथ है, मुझे एट है, अगर यह आज की दीनों में होती, तुम्हें उस महिला को किसी कोने में लेकर जाता, लेकिन उन दीनों में मैंने ऐसे नहीं किया, मैंने अपना साथ, उस बोरी चम्रे पर रखा, और मैंने प्रासन की यार कहा कि, एग, एशु के नाम से बाहरा, और वो नीटी गिर गई, वहाँ पर पुलिस आ गई, यह पर मैंस से यह क्या है, मैं तफ़स गया, उन्हें उस महिला को हिला कर उधाया और कहा, कि क्या तुम इस लड़के के बारे में केस करना चाहते हो, उसने कहा नहीं, यह आपस का मामुरा है, एक सब्दा के बाद, यह महिला, अपना मेडिकल टेस्ट कराती है, सारे पेस्ट कराने के बाद, उन्हें पता चलता है, कि उनके सहरी से HIV-AIDS के बिश्टानल पूरी तरह से जायब हो चुके है, हलेलुया, ताली बजा कर परमेशन की महिना कीजिए, अमें, हलेलुया, अभी, मुझे अपना घर लेकर गई, सारे किताबों का पैसे दिये, अलग अलग जगा में जाकर, कंपनी, स्कूल, चर्च में जाकर, अपना कवाही देने लगी, उस महिला को जो देख रहा था, उस डॉक्तर का नाम तेरोइड था, और टेरोइड नासिग एस्टिएशन का एक वाइस प्रेसिडेंट था, नासिग लोग पर में सुपर विश्वास नहीं करते, परंतो या आदमी अभी, बटिसमा लेकर तो यह तुमसी का एक बहुत अच्छा सेवक है, अब मैं बाइब स्कूल में हूँ, Monday to Friday, तुम बार को लेकि सुकुरवार को, और सुकुरवार को, मुझे मिमंतरन मिलेगा, विजुलें में परचार करने के लिए, और सुकुरवार के सामको में बाइब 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 सुकुरवार के सुकुरवार के सामको में बाइब सुकुरवार के सुकुरवार के सामको में बाइब सुकुरवार के सुकुरवार ऐसे 47 देटों में परमेशर ने मुझे सुतमाचार का प्रचार करने का मौका दिया एक दीन दावे स्कूल का टीचर प्रधान अध्यापत दावे स्कूल देख भाल करने वाला उजे बुलाया कहा बेनाओ हम तुम्हे ग्रेजुएट करने चाहते हैं उनने कहा ये तो ग्रेजुशन का समय में है कहा नहीं नहीं बहां प्याए हुए सिखक और यहां के सिखक सथी ये कहते हैं जो यहां दे हैं परमेशर आपको प्रयोग करता है और वे आपसे चीख कर जाते इंके जीवبة में काम करने के लिए पर महिश्र तुमकों इंस्किंदूरिक अपी्ट दे हैं तुम्हारे साथ पढगने वाले किसँ को मत बोलन है इसे सारे सब्सक्राइग लोग हुमने लिखते हैं बोलते हैं और गरजोशन का एक टोपी लगाए पंचालग ने मुझे पर हाथ रखा पंचालग नीचे गिर गया प्रदान द्यापक का सहाय भी आफिस देने की हाथ रखा वह भी नीचे गिर गया ओ प्रभू ओम मुझे अभी शेक करेगा प्रभू जो खोगी मुझे शूटा वो तो मीचे गिर जाता है प्रभू मैं बादे श्कूल से बाहर आया प्रमेश्यर मुझे अमेरिका लेकर गया आज तक उनन अबे देशों में प्रमेश्यर ने मुझे लेकर गया काली वजाते प्रमेश्यर की महिमा करें आठ वेहाइट देशों की अधिपती मुझे फोन करकर बुलाए वेक्तिकत रिटी से स्वागत किया की सुने की देश के लिए प्रमेश्यर का इच्छा क्या है और परमेशोर ने उन्हें जो कुछ भी कहा वो सब कुछ पूरा हुआ आज परमेशोर की महिमा के लिए मैं कह सकता हूँ मेरे साथ पढ़ा हुआ दस लोग उनका युनिवर्सिटी का सारे पीट मैंने पुकाया काले बजाकर परमेशोर के दनिवाद करेंगे आज वो मुझे पापा पुकारते हैं मेरे साथ परमेवाले थे आज मुझे वो पापा पुकारते हैं मेरी माँ कभी स्कूल नहीं गई उन्होंने अपना जीवन हीशी को दिया उसमें बावेश पढ़ना सुरू किया उतों कुवास और प्रात लग करना सुरू किया रोचन के अनुसार चलने लगी मैं उन्हें तिखाने लगा अपना हाथ उनके उपर रखा और दुस्टास माँ को निकाला फिर वा पवित्रा आत्मा से भर गई माँ घर में ही रहना सुरू किया इसमें और परना कुरू किया प्रभू का दन्यवाद मेरी माँ आज बिजनिस मैनेजमेंट में डॉक्टरेड लिया हुआ एक और अवरत है हलेलुया हम फिर से परमेशर का दन्यवाद करें मेरी माँ गाना राज्य में एक स्कूल बनाया जिसमें साथ हजार बच्चे जाकर पढ़ सकते हैं क्या इस बात के लिए परमेशर का दन्यवाद करेंगे और साथ हजार बच्चों में किसी ज़ी सीज नहीं लिया जा रहा है सभी को स्कूल शिप परमेशर की महिमा हो प्रतेक वर्ष अफरिका के अलग अलग बेसों के छे हजार बच्चों के लिए हर साल उनका स्कूल फीज दिया करता हूँ पहनने के लिए कपडे बहुत अच्छा खाना यह सारे ख़च मेरे जेब पे होता है स्कूल का सारे फीज देने के लिए परमेशन ने मुझे इस्तिमाल कर रहा है प्रभू की स्टूती हो इस वर समाप परित पहले हम इसे छे हजार बच्चों से लेके आगे बढ़ा कर दस हजार बच्चों तक पहुतना चाहते हैं परमेशन के पहुत्र लोगो मैं पागलों की नाई देता हूँ और गौने की स्टूती हो मैंने एक रहस्य को सीखा है परमेशन आपके ऊपर भरोसा रखकर कुछ देता है और आप परमेशन के सेवा के लिए कुछ ना देतो परमेशन आपको आगे से कुछ नहीं देगा कुछ नहीं आप देंगे तो आपको मिल जाएगा इसलिए जो मेरे आज़ास होते हैं देने वाले नहीं हैं तो मैं बरदास नहीं करता अगर मुझे पता चला की हुआ वैक्ती कंजूस है तो मैं उसे दूर भगाऊंगा क्यूंकि कंजूसी यह एक सेतान है यह बिसात्म है यह एक आजमिटे दूसरे आजमी में घुच सकता है मैंने बहुत गस उठाएंगी मैंने बहुत रोया है इसलिए मैं चाहता हूँ कि किसी का कंजूसी का आथ मुझ में ना घुचे यदि आप कंजूज लोगों के साथ सलते भीरते हैं तो आप भी कंजूज बन जाएंगे कंजूज लोग अपने गरीबी पन ते बाहर कभी ने आएंगे हमारे अपने गरीबी पन ते बाहर आने के लिए एक ही एक रास्ता है आपके पास दो कुछ है वो सब कुछ पर मेशर को दे दो आपका पैसा आपका पैसा प्रॉस्ट तय प्रॉस्ट इन मेशर पर भरेंचा कर दकता है कुछ दिन पहले हर साल लगबग मैं 14 देशों में जाता हूँ एक साल मैं प्रभू के लिए कितना देता हूँ मैंने हिसाथ किया मैं पैसा की और नहीं देखता हूँ जेसे ही पैसे एकाउंट में आता है और ये उड़ जाता है मैं समझ पाया एक साल में लगबग 30 लाग दॉलर लोगों तक पहुचता है 30 लाग दॉलर मतलब कितना करोड रुपिया बन जाती है आपको मालूम आपको मालूम अले हाललुया तलिवा जाते हुए पर में शुर का धन्यवान करे देखो यह प्रभू का दास एक साल में लगबग 12 करोड रुपिया प्रभू के सेवकाई के लिए खर्च करता है देखो कैसे एक देश्या का संतान ना अधिक बहु पायत से लोगों को दे सकता है यह कैसे हो सकता है कैसे देना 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 देदो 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 प्रग का प्रभू और प्रित्वी का प्रभू जो सोना और चांदी के ऊपर भी नियंतरन करता है जो दुनिया के सारे धन दॉलत के ऊपर नियंतरन रखता है जो की ग्राहत के ऊपर और बिजनिस के ऊपर जो सारे रीटूं के ऊपर भी नियंतरन रखता है आपने दिया हुआ सब कुछ वापस लेकर आएगा अधिक्तर बहुत सारे जो आपने प्रभू के लेदिया है उसे भी अधिक्त आप मेरे बहुत से पूछ सकते हैं पास्ट जोसे की दर आए आपको याद है अमेरिका में हम जहां के ही जी गए मैंने फिर इस्तु आपवी तरात्मा के बारे में प्रचारतों नहीं किया और कियो लगुत काम दूपर दिहान नहीं दिया मैंने द्धन के बारे में हैं बात किया क्या यह सच है आपको मालूम है क्यूँ क्यूटि आप परमेशो के बच्चे जो बिलकुल गरीब हैं जिनके पास काफी नहीं है जो कि लोगों की सहता करें इस कारण बहुत सारे लोग कस्ट उठा रहे हैं बहुत सारे लोग दूप तकलीफ में हैं आप परमेशो के बच्चे हैं आपके पास परमेशो का ही दे हैं आपके पास इड़स है थि लूगों को महशूस करें लेकिन लोग दूसरों के बारे में परवा नहीं करतें लियॉशा करalts है बसको बढें दुनिया को नहीं अंतर्ण करते हैं परमेश उन दूसरों के हाथ से सब कुछ जो उनके पास है चीन करके अपने बच्चों को देना चांता है ताकि मसीही लोग एक दूसरे को मदद कर सके आमेन हावलुया जुनिया का एक ही आसा उहें सिर्फ प्रभु येश्व मसीश हे दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल यानि खंटी वाले बटन को दबारा मत भूलना ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो मैं इस चैनल पर आपके लिए पोस्टर, प्रॉफिट, पास्टर उन सब की गवाहियां और उनके परचार लेकर आँँगा कि पर्मेशन उसे कौन से काम लिए, उन्होंने ऐसा क्या किया, पर्मेशन के जिन्दग्यों में क्या किया, मैं इस चैनल पर आपके लिए लिकराऊंगा, चाहे वो पस्टर किसी भी देश से क्यो ना हो और आखरी और जुरूरी बात, इस चैनल को अपने मसी भाई बैनों और अपने चर्च के लोगों साथ बाटना मत भूलना, तकि वे सब मसी में बढ़ते जाएं और विश्वास में बढ़ते जाएं, तो मिलते हैं दोस्तों, अगले हफ़ते, अलविदा